नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 5 August 2021। आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज गुरुवार है, श्रावण मास कृष्ण पक्ष की आज द्वादशी तिथि है जो सायंकाल पांच बजकर के नौ मिनट तक है और इसके पश्चात त्रयोदशी है। आर्द्रा नक्षत्र है, हर्षण योग, तैतिल करण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज मिथुन राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के तीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य, जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज प्रदोष व्रत है। वो नौ दंपत्ति जो संतान की कामना रखते हैं, उन्हें आज व्रत नियम पूर्वक प्रदोष काल में भोलेनाथ की आराधना करनी चाहिए। आज दिव्य महाप्रयोग में वक्री ग्रह से संबंधित एक सूत्र आपको बताऊंगा, एक ज्योतिषीय तथ्य बताऊंगा। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं और चंद्रमा मिथुन राशि में। सूर्य और बुध युति बनाकर कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं। मंगल और शुक्र युति बनाकर सिंह राशि में, केतु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं और शनिदेव मकर राशि में वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं। तो वहीं देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं। तो गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो चंद्रमा आज राहु के नक्षत्र में पूरे दिन है। ये चंद्रमा अब सूर्य और राहु के मध्य पाप कर्तरी योग में आ गए हैं और गुरु की दृष्टि से दृष्ट है, गुरु के साथ नवम पंचम योग का इन्होंने निर्माण कर रखा है। तो राहु के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा देखा जाए तो पाप कर्तरी योग में जरूर आए हैं, लेकिन स्वयं पापग्रह बन करके, क्योंकि इस समय आज द्वादशी तिथि, त्रयोदशी तिथि सायंकाल हो जाएगी और चंद्रमा सूर्य के बेहद करीब पहुंच गए हैं, तो कृष्ण पक्ष के चंद्रमा पापग्रह बन जाते हैं। तो ऐसे चंद्रमा पर गुरु की दृष्टि और राहु के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा आज आपसे किस प्रकार का कार्य कराएंगे, कौन सा कार्य आज आपको करना चाहिए और कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए, किन मामलों में आज आपको विशेष रूप से सावधान रहना चाहिए, बाकी की ग्रह स्थितियां आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाली हैं, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। दिवालिया योग अर्थात अपने जीवन काल में जो भी कमाया सब गंवा देना, अथवा ऐसा जातक जो अपनी संपत्ति, अपने पूर्वजों की संपत्ति अपने गलत निर्णय से नुकसान कर दे, इसे दिवालिया योग कहते हैं। प्रिय दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र में कई ऐसे योग बताए गए हैं जिसे दिवालिया योग का नाम जिन्हें दिया गया है। इस योग में जातक सब कुछ गंवा करके बिल्कुल एक सामान्य जिंदगी जीने लगता है। ऐसा नहीं हो कहा जा सकता कि ऐसा नहीं होता। बहुत से लोग ऐसे मैंने भी देखे हैं जहां राजा के समान वो जीवन व्यतीत करते थे और शून्य पर आ गए। लेकिन हमेशा ये याद रखिए कि जन्म कुंडली को केवल एक योग अकेले प्रभावित नहीं कर सकता। हमेशा याद रखिए कि अगर आपकी जन्म कुंडली में ये योग लगा हुआ है तो आप अकेले हो सकता है अपने लिए सब कुछ हो, लेकिन आपके पीछे आपके परिवार, माता पिता, भाई बहन, दाम्पत्य जीवन है तो पत्नी बच्चे सब आपके पीछे हैं, उनका भी भाग्य, उनका भी प्रारब्ध आपको प्राप्त हो रहा है। तो एक ही दुर्योग किसी को एकदम से दिवालिया कर दे, व्यक्ति को रोड पर ला खड़ा करे, ऐसा संभव नहीं है। परंतु ये दुर्योग अपने आप में मायने रखते हैं और जातक के जीवन काल में परेशानी गाहे बगाहे खड़े कर ही देते हैं, समस्या में जातक को डाल ही देते हैं। अब वो कैसे बनता है? तो ज्योतिष शास्त्र कहता है कि अगर लग्नेश छठवें, आठवें, बारहवें भाव में वक्र अवस्था में जाकर के बैठे, लग्नेश छठवें, आठवें, बारहवें में हो और वक्र अवस्था में हो, तो ये दिवालिया योग है।
अभी ज्यादा विचारणीय नहीं है, समझने की आवश्यकता है कि वक्र अवस्था में लग्नेश जब भी छठवें आठवें बारहवें में होंगे तो सीधी सी बात है ये अवयोग बनेगा। हाँ, इस सूत्र में यह ध्यान रखना है कि शुक्र और मंगल इसके अपवाद हैं। मंगल अगर लग्नेश होकर के अष्टम में स्वराशि में बैठे हों, मेष लग्न की कुंडली हो और अष्टम में मंगल स्वराशि के वक्री हो जाए तो यहाँ न अवयोग बनता है न वक्री होने से दिवालिया योग सिद्ध होगा। वैसे ही शुक्र के साथ है तो ये अपवाद है। लेकिन बाकी की स्थितियों में अगर लग्नेश छठवें आठवें बारहवें में वक्र अवस्था में हो तो ये दिवालिया योग है और यहां पर जातक अपने जीवन काल में अपने गलत निर्णयों से या कोई ऐसा निर्णय करके अपने आप को नुकसान पहुंचा लेता है, अपनी अचल संपत्ति गंवा देता है। फिर वही बात कहूंगा कि ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सब गंवा करके जातक रोड पर आ जाए, लेकिन हाँ ये जरूर है कि ऐसी स्थिति में जातक बेहद कमजोर स्थिति में आ जाता है। अच्छा, एक और सूत्र है जो दिवालिया योग को दर्शाता है। ये मिथुन लग्न की कुंडली में बनता है शनिदेव का पंचम में तुला राशि में उच्च का होना। कई लोगों को अब इस सूत्र पर चर्चा करनी होगी, समझना होगा, क्योंकि मिथुन लग्न की कुंडली में शनिदेव भाग्येश होते हैं और वो उच्च के होकर के दिवालिया योग कैसे बनाएंगे। पंचम में शनि के बारे में आपको बहुत सारी बातें बता चुका हूं। अब दिवालिया योग कैसे बता बनाते हैं ये लंबा विषय होगा, राशिफल में इस विषय को मैं सम्मिलित नहीं कर सकता। बस इतना जानिए कि एक सूत्र है जो कहता है कि कुंडली के पंचम में तुला राशि में उच्च के शनि अगर हों तो ये भी दिवालिया योग बनाते हैं, अर्थात जातक अपने जीवन काल में अपना सब कुछ गंवा देता है। चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर क्या रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपकी आज तृतीय भाव में है और ये राहु के नक्षत्र में है। देखा जाए तो ये चंद्रमा पापग्रह बने हुए हैं, गुरु की दृष्टि से दृष्ट निसंदेह बढ़िया है आपके लिए। आपकी क्षमताओं के प्रदर्शन के लिए अपनी क्षमता का भरपूर इस्तेमाल करिए और हर क्षेत्र में सफलता अर्जित करिए। दिन बहुत बढ़िया है। कोई बड़ा फेरबदल आपके जीवन में हो सकता है। अगर आप प्रयत्न करें तो कोई बहुत बड़ा रुका हुआ कार्य आज पूर्ण हो सकता है। कार्यस्थल पर भी दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बहुत श्रेष्ठ कहूंगा। धन लाभ की स्थिति बहुत अच्छी है, एक्स्ट्रा आमदनी के योग बन रहे हैं, आकस्मिक धन लाभ की स्थिति प्रबल बनी हुई है। और वहीं दूसरे भी, चाहे वो कोई हो, बड़े या छोटे, आपकी बात को मानेंगे, परंतु आपको एक बात मूल रूप से ख्याल रखना होगा, दूसरों की बातों में, दूसरों के कार्य में दखलंदाजी से बचिए। कौन क्या कर रहा है इसे कोई मतलब नहीं। प्रेम संबंध के लिए आज का दिन यादगार दिखाई पड़ रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। जीवन साथी की सेहत का ख्याल रखिएगा, जीवन साथी का अपमान मत करिए और जीवन साथी से अभद्र भाषा का प्रयोग उनके साथ मत करिए। इससे आपके लिए सब कुछ बढ़िया रहेगा, घर का माहौल ठीक रहेगा, बाकी सब कुछ ठीक रहेगा। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज पढ़ाई में थोड़ी रुकावट महसूस करेंगे।
मन लगेगा आपका पढ़ाई में, परंतु कोई ना कोई कंफ्यूजन, कोई रुकावट आपको महसूस होने वाली है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में आज परेशानी हो सकती है। घर में अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो उनकी सेहत का जरा ख्याल रखिएगा, स्वास्थ्य में उनके परेशानी होगी। आपको भी नींद से संबंधित परेशानी हो सकती है। लकी अंक आपके लिए आज सात है और लकी कलर आपके लिए आज पीला। निवेश इत्यादि करते हैं तो अवश्य करिए। और बात वहीं अगर हम वृषभ की करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज द्वितीय में है। राहु के नक्षत्र में संचरण करे चंद्रमा मिथुन राशि में गुरु की दृष्टि से दृष्ट है। वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, कुछ ऐसा मत बोल बैठिएगा जिससे आपके अपने आपके शत्रु बन जाएं। कार्यस्थल पर भी इस बात का आपको विशेष रूप से ख्याल रखना होगा। कोई ऐसी वाणी मत बोलिए जिससे लोग आपके शत्रु बने। वाणी पर नियंत्रण बेहद आवश्यक है और एक काम बने, एक कार्य पूरा हो जाए तभी दूसरे काम में हाथ डालिए। एक के बाद ही एक काम करिए तभी आपके लिए बढ़िया रहेगा। कोई रुका हुआ कार्य उसे पूरा करने का आपको प्रयत्न करना चाहिए, परंतु कोई नया कार्य शुरू नहीं करना चाहिए। व्यापारियों के लिए सामान्य रहने वाला है दिन। व्यापार में रुका हुआ पैसा वापस पाने के लिए, प्राप्त करने के लिए आज आपको प्रयत्न भी करना है और सामने वाले पर दबाव भी डालना है। यहाँ पर वाणी में कड़वाहट भी ला सकते हैं और वाणी का कैसा भी आप प्रयोग कर सकते हैं, ये आपके काम आने वाला है। नौकरी, परिवार, व्यापार हर मामले में आज बेहद सतर्क होकर के चलना है। सब जगह सामंजस्य बना करके रखना है। और आज थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है, कोई आपका अपना मित्र या हो सकता है अपने किसी ऐसे मित्र की के व्यवहार से आज आप क्षुब्ध होंगे, किसी अपने मित्र के व्यवहार से आपको दुखी होना पड़ेगा। आपका कोई मित्र कोई ऐसी राज की बात बाहर निकाल देगा, लीक कर देगा, जिससे आपको मुश्किल आए, तो जरा सावधान रहिएगा। इसलिए बार बार कहा करता हूं, अपने राज की बात किसी से शेयर मत करिए। प्रेमियों के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो जीवन साथी के साथ आज तूतू मैं में भी संभव है और जीवन साथी की सेहत में भी परेशानी। तो वहीं बात विद्यार्थियों की करें तो बढ़िया रहने वाला है दिन। अगर कोई प्रतियोगी परीक्षा है तो आपको सफलता मिलने वाली है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में आज परेशानी है, विशेष करके आपके जीवन साथी की सेहत का ख्याल रखिएगा, उनके जोड़ों में दर्द और परेशानी आज रहेगी। लकी अंक आपके लिए आज दो है, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल। निवेश आप बिना जानकार की राय से बिल्कुल ना करें। मिथुन के लिए दिन को ठीक देख रहा हूं, परंतु सतर्कता बेहद आवश्यक है। वाणी पर आपको भी अपने नियंत्रण रखना होगा और किसी का अपमान नहीं करना होगा। नौकरी पेशा है तो कार्यस्थल पर बढ़िया रहने वाला है दिन। जो भी जिम्मेवारी मिले उसे स्वीकार करिए और आगे बढ़िए। इस मामले में दिन बढ़िया है, किसी को नीचा तो नहीं दिखाना। एक और बात का ख्याल रखिए, कोई गैर कानूनी काम मत करिएगा। और व्यापारियों की बात करूं तो पुराने निवेश से ही आज आपको फायदा मिलने वाला है। पुराना निवेश आपको फायदा देगा, आज भी आप निवेश कर सकते हैं। खर्च पर नियंत्रण रखना होगा। दिन अच्छा है, मद्यपान मांसाहार से दूरी बना करके रखिए, इसी में आपका आपको फायदा मिलने वाला है। किसी को पैसा आज उधार मत दीजिएगा। और प्रेम संबंध में अगर कोई पुराना मसला है जिसको लेकर के तूतू मैं में हो रही है तो उसे दूर करने का प्रयत्न करिए। पहल बस आपको करनी है, दूर हो जाएगा। विद्यार्थियों की बात करूं तो आज थोड़ी कंफ्यूजन आपको रहने वाली है, मन संशय की स्थिति आपको रहेगा पढ़ाई में आज। और प्रयास आपको यही करना है कि एक ही विषय पर ध्यान दीजिए, ये बेहतर है आपके लिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो थकान, मानसिक अशांति आज रहेगी थोड़ी सी। लकी अंक आपके लिए आज एक और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश आप करें जानकार की राय से। और कर्क के जातक आज बेहद सतर्क और सावधान रहें, आज दिन संघर्षपूर्ण है। किसी मुसीबत में पड़ सकते हैं, परेशानी में पड़ सकते हैं, वाहन चलाते हैं तो चोट चपेट की घटना आपको हो सक, आपके साथ हो सकती है। जरूरी जो भी कार्य है उन्हें सूचीबद्ध कर लीजिए और एक एक करके कार्य करिए। हर कार्य पूरा हो ये जरूरी नहीं है। दिन आज चिंता परेशानी देने वाला है, व्यस्तता भी रहेगी और सफलता भी उचित नहीं मिलने वाली है। यात्रा से आपको बचना चाहिए, यात्रा आपके लिए सुखद नहीं है। और नौकरी पेशा लोगों के लिए देखा जाए तो दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। हो सकता है आज कार्यस्थल पर थोड़ी परेशानी हो, जरूरत पड़ने पर मदद न मिल पाने से भी आज आप चिंतित हो। व्यापारियों के लिए दिन मैं सामान्य देख रहा हूं। व्यापार से संबंधित यात्रा आपको नहीं करनी चाहिए। सोच समझ करके कोई कार्य करिए, सोच समझ करके कोई फैसला लीजिए, कोई गैर कानूनी काम मत करिए, मुश्किल में पड़ेंगे। आज धोखा होने वाला है, सो किसी पर विश्वास भी मत करिएगा और कोई भी बड़ा डिसीजन तो आज मत ही लीजिए। दाम्पत्य जीवन आज कर्क राशि के जातकों का सामान्य रहने वाला है, परंतु दूसरों का गुस्सा अगर घर पर आकर के निकालेंगे, जीवन साथी पर निकालेंगे तो मुश्किल में तो पड़ेंगे ही। प्रेमियों के लिए भी दिन सामान्य है। आज पुराने किसी अनबन को लेकर के व्यवहार और थोड़ा सा बिगड़ सकता है, आपको जरा शांत रहना चाहिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज सफलता तो मुश्किल ही है, बहुत अच्छा नहीं है दिन, पढ़ाई में मन भी कम लगेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी परेशानी है, कोई पुराना रोग आपको परेशान कर सकता है, यानी मिला जुला करके कर्क राशि के जातक हर फील्ड के लोग सतर्क रहे। लकी अंक आपके लिए आज नौ, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश ना करें। सिंह की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा लाभ भाव में, राहु के नक्षत्र में चंद्रमा बहुत अच्छी स्थिति में आपके लिए वेतन वृद्धि या किसी और तरीके से धन लाभ कराने के लिए तैयार बैठे हैं। आपको बस प्रयत्न करना है, सफलता आपको मिलेगी। नौकरी में बदलाव करने का अगर विचार कर रहे हैं तो बस विचार मत करिए, कदम आगे बढ़ाइए, सफलता मिलेगी। तो वहीं बड़े भाई के रिश्ते की अगर बात चल रही थी तो वो रिश्ते की जो बात चल रही थी वो आज अधूरा ही रह जाएगा, यानी वो कार्य नहीं बनने वाला है। जहां बात चल रही थी वहां से बात नहीं बन पाएगी। कोई महत्वपूर्ण कागजात इत्यादि से संबंधित कार्य है वो आप करिए, आज ही के आज करिए। और प्रेमियों के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है, प्यार का इजहार आज किसी से मत करिए। अगर आप कहीं इंटरव्यू देने वाले हैं तो आज जरा सोच समझ करके जाइएगा, इंटरव्यू में थोड़ी परेशानी आएगी या हो सकता है बेहतर तैयारी के बावजूद आपको सफलता में निराशा हाथ लगे, यानी सफलता उस तरह नहीं मिलती दिखाई पड़ रही है। निवेश आप कर सकते हैं, निवेश आपके लाभप्रद है। सिंह राशि के जातकों के लिए लाभ के दृष्टिकोण से आज का दिन बहुत बढ़िया है। कमीशन से जुड़ा कार्य करते हैं तो जबरदस्त लाभ की संभावना है। प्रेम संबंध में दिन ठीक नहीं दिख रहा, बता दिया। विद्यार्थियों के लिए भी दिन ठीक नहीं दिखाई पड़ रहा है। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो सब कुछ सामान्य है। जीवन साथी अगर रुग्ण हैं तो उनके स्वास्थ्य में सुधार होगा और आपको अपने स्वास्थ्य में भी ध्यान रखना होगा। वाहन चलाते समय जरा सावधान रहिएगा, आज सिर में चोट लगने की संभावना है। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है।
निवेश आप अवश्य करिए। कन्या के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से दसमस्थ, ये चंद्रमा मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं राहु के नक्षत्र में, जहां लाभ के संकेत दे रहे हैं, वहीं हर तरह से सकारात्मक संकेत मिल रहा है आज के दिन। कार्यस्थल पर अगर आप हैं तो अधिकारी आपकी मदद करेंगे, जो साथ के लोग हैं उनसे आपको मदद मिलेगा और आपके दुश्मन आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे, नहीं बाल बांका कोई नहीं कर पाने वाला है। कोई बड़ा निर्णय करने वाले हैं, अवश्य करिए। नौकरी में बदलाव की सोच रहे हैं, कर सकते हैं। जो भी आप निवेश करेंगे उसका पूर्ण लाभ मिलने वाला है। समय आपके पक्ष में है, इसका लाभ उठाइए। किसी से बातचीत के दौरान आज बहस हो सकती है, तो जरा सा सतर्क होकर के, सावधान होकर के बातचीत करिए। प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया मैं देख रहा हूं और विद्यार्थियों के लिए भी बेहद मजबूत स्थिति, यानी आप तैयारी जितना हो सके और अच्छे से करिए, हर तरह से बढ़िया है दिन। उहापोह की स्थिति थी तो वो दूर हो जाएगी। तो आज के समय को, आज के इस दिन को, समय को व्यर्थ नहीं करना है कन्या राशि के जातकों के लिए। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो थकान और नींद की कमी आज आपको महसूस होगी। हल्का और सादा भोजन करिए, सब कुछ ठीक है। लकी अंक आपके लिए आज आठ और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप करें। तुला की बात करें तो भाग्य भाव में गोचर कर रहे चंद्रमा मिथुन राशि में, राहु के नक्षत्र में, यूं समझ लीजिए कि आज का दिन आपका है। अपने विचार, अपने ज्ञान, अपनी बुद्धिमत्ता, अपने सामंजस्य के गुण के बदौलत हर मामले में सफलता आपको हासिल होने वाली है। जो भी योजना बनाएंगे वो योजना पूरी तरह से सफलीभूत होने वाली है। धन का बड़ा फायदा आपको होता दिखाई पड़ रहा है। कहीं निवेश किए हुए थे तो वहां से फायदा मिलेगा। नौकरी में हो सकता है कार्यस्थल पर थोड़ा तनाव हो, लेकिन आपको बस अपने लक्ष्य पर ध्यान देना है, चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। रुका हुआ पैसा वापस आता दिखाई पड़ रहा है। व्यापारी हैं तो व्यापार में लाभ मिलेगा, पूर्व से आ रही समस्या का समाधान मिलेगा। हर तरह से तुला राशि के जातक आगे बढ़ें, बढ़िया रहने वाला है दिन। किसी भी प्रकार के विवाद से बचें। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखद है आपका और पूर्व से चली आ रही कोई गलतफहमी है दाम्पत्य जीवन में तो दूर हो जाएगी। प्रेम संबंध के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। हर तरह से प्रेम संबंध में भी दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। प्यार का इजहार कर सकते हैं और विद्यार्थियों के लिए तो कहना ही नहीं, अत्यंत श्रेष्ठ दिन, हर प्रकार से सफलता प्रदायक किसी भी क्षेत्र के विद्यार्थी हैं आप। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पेट से संबंधित परेशानियों के योग बन रहे हैं। खान पान का ध्यान रखिए। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। निवेश अवश्य करिए। वृश्चिक की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा अष्टम, ये चंद्रमा राहु के नक्षत्र में है, मिथुन राशि में, तो बहुत सतर्क और सावधान रहना है। इसमें गुरु की दृष्टि है, इसलिए कोई बड़ा नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन ये तय है कि ये चंद्रमा चोट चपेट एक्सीडेंट की घटना घटित करा सकते हैं। स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी, जो लोग मधुमेह से परेशान हैं उन्हें, मधुमेह के रोगी हैं उन्हें परेशानी विशेष रूप से हो सकती है और जिन्हें किडनी इत्यादि से संबंधित परेशानी है उनके लिए भी आज का दिन ठीक नहीं है। जहां भी रहिए अपना व्यवहार थोड़ा लचीला रखिए। आज थोड़े थोड़ा सह लेने में ही भलाई है। जरूरी नहीं है सबको आप झुका ले, आज थोड़ा सा झुक जाइए, इसी में आपकी सफलता है।
जरूरत पड़ने पर सलाह लीजिए, चाहे वो आपका जीवन साथी हो, यहाँ तक कि आपका बच्चा हो, कार्यस्थल पर कोई छोटा व्यक्ति क्यों ना हो, किसी को छोटा समझने की आवश्यकता नहीं, सलाह लेंगे तो इसी में आपकी भलाई है। कार्यस्थल पर अपना प्रभाव कैसे सकारात्मक आप औरों पर डालें, कैसे सबको साथ लेकर के चलें, इसी का आपको प्रयत्न करना है। जरूरत पड़ने पर मदद आपको अवश्य मिलेगी, किसी को धन उधार मत दीजिएगा। और व्यापारियों के लिए देखें दिन तो सामान्यतः ठीक दिख रहा है, लेकिन बहुत ठीक नहीं। ज्यादा धन कमाने के लालच में अपना बड़ा नुकसान कर लेंगे। सो निवेश इत्यादि या तो मत करिए, और कर रहे हैं तो बहुत सोच समझ करके करिए। नए कारोबार की रूपरेखा तैयार करिए, परंतु उसमें निवेश मत करिए। गोचर कुंडली में चंद्रमा अष्टमस्थ आपको अचानक धनहानि कराने वाला है। मानसिक अशांति और कुटुंब के मध्य, परिवार के मध्य कलह, मतभेद की संभावना है। दाम्पत्य जीवन सामान्य दिखाई पड़ रहा है, प्रेमियों के लिए भी दिन ठीक है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो बहुत बढ़िया रहने वाला दिन, यानी पूरी तरह से देखें तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए केवल विद्यार्थियों के लिए ठीक है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में परेशानी है, आज चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। और साथ ही साथ जैसा मैंने बताया, कफजन्य रोग, जो मधुमेह के रोगी हैं उनके लिए परेशानी, किडनी इत्यादि से संबंधित अगर आपको कोई तकलीफ है तो परेशानी बढ़ेगी। लकी अंक आपके लिए आज चार होगा, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया। निवेश आपको नहीं करना। धनु राशि के जातकों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत शुभ नहीं कहूंगा। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से सप्तम में चंद्रमा मिथुन राशि में राहु के नक्षत्र में सप्तम में संचरण करते हुए आज जीवन साथी के साथ मतभेद की स्थिति उत्पन्न करेंगे। जीवन साथी के स्वास्थ्य में परेशानी, और अगर आपका जीवन साथी वर्किंग है तो उन्हें कार्य क्षेत्र में परेशानी मिलने वाली है। कार्यस्थल पर भी थोड़ी छोटी मोटी कोई चिंता बनी रहेगी। धन को लेकर के निरंतर प्रयत्न करते रहने के बावजूद उचित धन न प्राप्त कर पाना, धन के मामले में भी समस्या आज दिखाई पड़ रही है। माता पिता भाई बहन से जो उचित सहयोग आपको चाहिए वो प्राप्त होता दिखाई नहीं पड़ रहा। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं सामान्य स्तर का ही कहूंगा। हालांकि जीवन साथी को आपके परेशानी है, लेकिन जीवन साथी से जरूरत पड़ने पर मदद आपको मिलेगी। अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना है और ये प्रयत्न करना है कि जीवन साथी के लिए कोई अपशब्द, जीवन साथी के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग न करिए। जीवन साथी से मतभेद मत करिए, क्योंकि एक सहयोग मात्र जीवन साथी से ही मिलेगा। प्रेमियों को भी आज जरा सावधान रहना चाहिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज अपेक्षित सफलता मैं नहीं कहूंगा, सफलता मिलेगी लेकिन अपेक्षित नहीं, कम। स्वास्थ्य के मामले में दांतों से संबंधित परेशानी, दांतों में दर्द की शिकायत और कफ जन्य रोगों की शिकायत, जीवन साथी के स्वास्थ्य में भी परेशानी की संभावना है। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज पिंच है और निवेश आपको नहीं करना। मकर की तरफ ले चलूं तो यह दिन ठीक है, शुभ रहने वाला है हर प्रकार से दिन। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से षष्ठ में, परंतु राहु के नक्षत्र मिथुन राशि में संचरण करे चंद्रमा हर तरह से सामाजिक, आर्थिक, हर दृष्टिकोण से आपके दिन को शुभ बनाए हुए हैं। किसी पुराने दोस्त से आपकी मुलाकात होने वाली है। जरूरत पड़ने पर पिता से भी आपको सहयोग मिलेगा और थोड़े से प्रयासों से आपको सफलता मिल जाएगी, आपका काम बन जाएगा। कार्यस्थल पर भी दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। जो आपके अधिकार क्षेत्र में आते हैं, जो आपके अंडर में लोग आते हैं, उनका पूरा पूरा सहयोग आपको मिलने वाला है। कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त होने वाला है और करियर के प्रति सावधानी बना करके बस आगे चलते चले जाइए, दिन हर तरह से सफलता देने वाला है। व्यापारियों के लिए भी लाभ की स्थिति दिखाई पड़ रही है और नया वाहन खरीदने का अगर मन विचार कर रहे हैं, बना रहे हैं तो अवश्य खरीदिए, फैसला लीजिए, परंतु हाँ जल्दबाजी में मत लीजिए, पूरी तरह से जानकारी लेने के बाद। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य देख रहा हूं मैं और विद्यार्थी कोई नया कोर्स शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। और रोगियों की बात करूं तो जो लोग ब्लड प्रेशर के मरीज हैं उन्हें आज स्वास्थ्य में थोड़ी राहत मिलेगी, परंतु मौसमी बीमारियों से सावधान रहिएगा। लकी अंक आपके लिए अच्छा है, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश आप कर सकते हैं। बात कुंभ की करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से पंचम, ये चंद्रमा आपके लिए बहुत बढ़िया स्थिति उत्पन्न कर रहे हैं। थोड़े से प्रयास से श्रेष्ठ धन लाभ होने वाला है। पूर्वानुमान आपका सही होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। दिन हर प्रकार से शुभ रहने वाला है, फायदा देने वाला है। समय आपके पक्ष में है, अतः इसका लाभ उठाइए। आज मन भी आपका खुश रहेगा। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बहुत श्रेष्ठ कहने वाला हूं। यूं समझ लीजिए कि आज आपकी छठी इंद्रिय भी पूरी तरह जागृत होगी। बिना किसी के बोले सामने वाले के मन की बात को आप भांप लेंगे। हाँ, जीवन साथी से आज बेवजह विवाद की संभावना, इससे बचिए। प्रेमियों के लिए दिन ठीक दिखाई पड़ रहा है, व्यापारियों के लिए तो खैर अच्छा ही है। विद्यार्थियों की बात करूं तो बहुत बढ़िया है दिन, मेहनत थोड़ी अधिक करनी पड़ेगी, थोड़ा कंफ्यूजन भी होगा, लेकिन सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई विशेष परेशानी नहीं। कोई पुराना रोग अगर उभरता भी है तो उसका इलाज होगा वक्त पर, सब कुछ ठीक होगा, स्वास्थ्य भी ठीक है। लकी अंक आपके लिए आज नौ और लकी कलर आपके लिए आज बादामी है। निवेश भी आप करें। और वहीं अगर हम बात मीन राशि की कर लें तो मीन राशि के जातक आज जरा, आज जरा शांत रहे हर मामले में। घर परिवार से संबंधित मसला है तो, कार्यस्थल पर कोई मसला है तो आपको आज शांत रहना होगा। शांति में ही आपकी भलाई है। सकारात्मक सोच बनाए रखिए और सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़िए। दिन बहुत ज़्यादा आनंददायी है, मैं ऐसा नहीं कह सकता, परेशानी रहेगी, लेकिन आपको प्रयत्न करना है कि इस परेशानी भरे दिन में भी इस दिन का आनंद उठा सके। कोशिश करते रहनी है, कोशिश करिए, सफलता मिलेगी, अपेक्षित भले न मिले। कार्यस्थल पर किसी को भी अपनी राय देने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपसे कोई राय न मांगे तो राय मत दीजिए, दूसरों के कार्य में दखलंदाजी मत करिए। जरूरी नहीं कि सबको आप अपने साथ लेकर के चल सकें, जरूरी नहीं कि सबको आप सहमत कर लें। नौकरी पेशा और व्यापारी वर्ग दोनों के लिए सामान्यतया मैं बहुत अच्छा नहीं देख रहा हूं दिन। वाद विवाद से आपको किसी तरह से बचना है, किसी भी तरह से इसमें शामिल नहीं होना है। समस्याएं उलझने और ज़्यादा उलझेंगी, परेशानियां और ज़्यादा बढ़ेंगी। कोई नया और बड़ा कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल मत करिए। प्रेमी से मुलाकात, यही आज के दिन का एक तोहफा है आपके लिए, विशेषकर पुराने प्रेमी से। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज परेशान रहेंगे, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा और स्वा-, स्वास्थ्य को लेकर के भी सावधान रहना है। थकान, नींद की कमी, सीने में जलन, कफ जन्य रोग, परेशानी है स्वास्थ्य में भी।
लकी अंक छह है आपके लिए, लकी कलर आपके लिए आज मजेंटा है। आप आज निवेश मत करिएगा और साथ ही साथ एक काम करिए, इस तरह की स्थिति अगर उत्पन्न हो रही है, परेशानी चारों तरफ से आ रही है, तो एक काम करिए, आज केसर का तिलक अपने माथे पर प्रातःकाल लगा लीजिएगा। केसर का तिलक लगा करके ही पूरे दिन आप घर से बाहर जाइए, आपका काम बहुत हद तक न भी बने लेकिन परेशानी तो कम से कम कम हो ही जाएगी। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।